स्वागत है आपके अपने चैनल पर। यहाँ हम बात करेंगे अटल बिहारी वाजपेयी चिकित्सा विश्वविद्यालय उत्तर प्रदेश लखनऊ की। इसकी बीएससी नर्सिंग counselling शुरू हो गई है और इसका रजिस्ट्रेशन प्रोसेस आज 22 दिसंबर से ही शुरू है और जो कि लास्ट डेट उसकी 25 दिसंबर होगी। counselling मात्र दो राउंड में होगी, ये ध्यान रखना है। counselling फीस आपको पचपन सौ रुपये देनी है, वो भी ऑनलाइन देनी है, एस बी आई कलेक्ट के थ्रू देनी है। और counselling है तो रजिस्ट्रेशन कैसे करेंगे, इन सभी मुद्दों पर हम यहाँ पर बात करने वाले हैं। तो आइए शुरू करते हैं, एक एक स्टेप को समझते हैं और चलते हैं इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर। देखिए यहाँ सारी चीज़ें हट गई हैं, एक एक चीज़ें आपने यहाँ पर देख ली और सब नए इंटरफेस यहाँ पर आपके आ गए हैं। तो आप लोगों ने अपनी सीट्स और कॉलेजेस सब कुछ देख लिया है। अब यहाँ सबसे पहले आपको करना है ऑनलाइन अप्लाई करना है counselling के लिए। देखिए एक स्टेप यहाँ पर दिया गया है, फिर पे ऑनलाइन फीस करनी है counselling की, फिर उस यहाँ इंस्ट्रक्शंस दिए गए हैं। तो आप एक एक चीज़ करके देख सकते हैं। सबसे पहले हम पढ़ते हैं इंस्ट्रक्शंस को, यानी क्योंकि सबसे पहले जब इंस्ट्रक्शंस को देखेंगे तभी इन सभी चीज़ों का पालन कर पाएंगे। तो वीडियो को आप थ्रोली देखिए, एक एक स्टेप को देखिए, जिससे आपको कहीं कन्फ्यूज़न ना हो और आपको बहुत सारे वीडियोस देखने की ज़रूरत ना पड़े। तो हमने इसको सबसे पहले डाउनलोडिंग पर लगाया और इसे डाउनलोड करने के बाद देखिए ये डाउनलोड हो गया है। छात्रों एवं संस्थान के लिए दिशा निर्देश यहाँ पर दिए गए हैं। और यहाँ देखिए सबसे पहले जो स्टार्टिंग पॉइंट है आपको समझना है, counselling प्रक्रिया प्रथम व द्वितीय चक्र में संपन्न की जाएगी। वरीयता क्रम में विकल्प यानी चॉइस जो आप फिलिंग करेंगे के पश्चात चॉइस लॉक करना होगा, यानी आपको पहले चॉइस भरना होगा, फिर उसके बाद क्या करना होगा, लॉक करना होगा। यानी लॉक करने के बाद चॉइस लॉक ना करने की दशा में वही भरी हुई विकल्प को अंतिम माना जाएगा। मान लीजिए आपने चॉइस तो भर दिया, उसके बाद आपने लॉक नहीं किया, तो लॉक नहीं किया इसका मतलब जो आखिरी अगर लॉक करना भूल गए तब भी कोई बात नहीं, फिर वही जो ऑर्डर दिया गया है आपने चॉइस में ऑर्डर सेलेक्ट किया था वही आपका इसमें रहेगा। अब देखिए ये बुधवार से जो है 25 दिसंबर तक कार्यक्रम चलेगा। ऑनलाइन पंजीकरण होगा, यहाँ पर पहले पंजीकरण होना है, चॉइस फिलिंग और बाकी चीज़ें बाद में। तो यहाँ पर देखते हैं, फिर देखिए ऑनलाइन पंजीकरण वेबसाइट लॉगिन करने पर निम्न प्रक्रिया का अनुपालन करना है। कैसे आप करेंगे, तो यहाँ आपको जो है आवेदन पत्र भरने के दौरान अभ्यर्थियों को आवंटित रोल नंबर, जन्मतिथि का उपयोग करके वेबसाइट पर लॉगिन करना है। आप लॉगिन करेंगे कैसे, आपको जन्मतिथि और जो है रोल नंबर को भरना है और वेबसाइट पर आप लॉगिन हो जाएंगे। उसके बाद अभ्यर्थी द्वारा counselling में सम्मिलित होने के लिए भुगतान करना पड़ेगा, कितना, पचपन सौ रुपये का, वो भी एस बी आई कलेक्ट ये करके अभी हम आपको दिखाएंगे। यहाँ पंजीकरण शुल्क जो है पाँच सौ रुपये है, वो देनी होगी, और धर जो है सिक्योरिटी कॉशन मनी जो है पचास रुपये देनी होगी। ये टोटल आपको पचपन सौ रुपये यहाँ पर देना है दो बार, यानी इसी एक ही साथ में। और यहाँ अभ्यर्थी वेबसाइट पर जब काम करेंगे तो caution money transaction ID number website को निर्धारित स्थान पर प्रविष्ट करेगा। यानी क्योंकि आप जब एस बी आई कलेक्ट से पेमेंट देंगे तो आपको क्या मिलेगा, एक ट्रांजैक्शन आईडी मिलेगी, उसे आपको इस ट्रांजैक्शन आईडी को वेबसाइट पर जो है भरना होगा। और भरने के बाद वेबसाइट ऑनलाइन वरीयता क्रम में विकल्प भरने के यानी चॉइस फिलिंग करने का मौका आपको दिया जाएगा। फिर जब आप ये फीस दे देंगे पचपन सौ रुपये, जब फीस आप दे देंगे तब आप चॉइस फिलिंग कर पाएंगे। ऑनलाइन प्रक्रिया केवल नियत समय के अंतर्गत होगी, यानी 22 दिसंबर से 25 दिसंबर के बीच में ही करना है। और पेमेंट ऑनलाइन, ऑनलाइन पेमेंट ही स्वीकार है, आप और किसी तरीके से पेमेंट नहीं दे सकते। तो यानी एस बी आई कलेक्ट पर हम आपको भी पेमेंट करके दिखाएंगे, तो यहाँ पर देख लीजिएगा। फिर उसके बाद देखिए, अभ्यर्थी द्वारा आवंटित प्रवेश नहीं लिया जाता है तो जमा सिक्योरिटी कॉशन मनी पाँच हज़ार रुपये विश्वविद्यालय के पक्ष में जब्त कर ली जाएगी। अगर उसने आवंटित, जैसे आपको आवंटित हो गया, मान लीजिए विद्यालय जो है आपको आवंटित कर दिया गया, अब आप नहीं जाते उस स्कूल में, तो ये पाँच हज़ार रुपये आपकी जब्त कर ली जाएगी, आपको किसी को नहीं दी जाएगी। या फिर और ये उसे पुनः सिक्योरिटी मनी, यदि counselling में द्वितीय चक्र में प्रतिभाग करना चाहता है और अगर वो दूसरे counselling में, मान लो पहली counselling में उसे अच्छा नहीं मिला और दूसरी में जाना चाहता है, तो उसे यही पाँच हज़ार रुपये उसमें इस्तेमाल करने का मौका दे दिया जाएगा। यानी उस स्थिति में वो दूसरा मौका पा जाएगा उसी रुपये में, सिर्फ उसे पाँच सौ रुपये अगले चरण के लिए देने होंगे। प्रथम चक्र से आवंटित सीट प्रवेश प्राप्त करना होगा। आवंटन के पश्चात प्रवेश न लेने वाले अथवा प्रवेश के पश्चात त्याग पत्र देने की दशा में अभ्यर्थी द्वारा जमा की गई राशि जब्त कर ली जाएगी और अभ्यर्थी पुनः धरोहर जमा करने के पश्चात ही द्वितीय चक्र में counselling की ली जाएगी। जैसे मान लीजिए दो कंडीशंस यहां पर मिलती हैं। पहली कंडीशन है कि आपको आवंटित हो गया, आवंटित हो गया, अब आपने नहीं लिया तो ये पांच हजार रुपये आपके गए, चले गए। दूसरी कंडीशन आप समझिए, दूसरी कंडीशन में आपने चॉइस फिलिंग तो की लेकिन आपको आवंटित ही नहीं हुआ, तो आप इसी रुपये में जो है अगली यानी दूसरी counselling में पार्टिसिपेट कर पाएंगे। और अगर अलॉट हो गया फिर आप नहीं गए तो वो जब्त हो गई, और अगर अलॉट ही नहीं हुआ तो आपके वो पैसे सेफ हो जाएंगे, आप अगले राउंड में पार्टिसिपेट कर पाएंगे। ये आप समझ गए होंगे। प्रथम counselling में आवंटित अभ्यर्थी प्रवेश प्रक्रिया पूर्ण करने के उपरांत ही द्वितीय counselling में सीट हेतु अपग्रेडेशन हेतु आर होंगे। अगर वो पूरी प्रक्रिया संपन्न कर लेते हैं तो अपग्रेडेशन के लिए भी वो जा सकते हैं। और यदि उसे कहीं counselling प्रक्रिया समाप्त होने के पश्चात अगर उसे कहीं कोई सीट नहीं मिलती हो जो भरता है तो ये रुपये उसे वापस कर दिए जाएंगे और counselling में सीट अभ्यर्थी को सीट आवंटन न होने की दिशा में धरोहर राशि वापस हो जाएगी। यानी अगर आपको कहीं भी सीट नहीं मिलती, यानी आपने दोनों counselling में पार्टिसिपेट कर लिया और सीट आपको मिली ही नहीं आपके मन की, तो आपको ये पाँच हज़ार रुपये आपके वापस हो जाएंगे। यानी ये आपके वापस हो जाएंगे, पाँच हज़ार रुपये आपके वापस हो जाएंगे। तो समझ गए होंगे पूरी प्रक्रिया। counselling प्रवेश प्रक्रिया पूर्ण करनी होगी, अन्यथा उसका आवंटन निरस्त माना जाएगा और उक्त सीट को रिक्त मानते हुए मॉपअप राउंड चक्र में एक तीसरा राउंड होगा जो मॉपअप राउंड होगा। तो यह मेन दो राउंड होंगे। अब मॉपअप राउंड की कहानी आप सुन सकते हैं। मॉपअप राउंड में क्या है, देखिए मॉपअप राउंड में आपको क्या करना होता है कि ये राउंड आर होंगे, उन्हें प्रथम द्वितीय counselling में द्वारा कोई भी सीट आवंटित ना हुई हो, वही लोग होते हैं जो पहली और दूसरी यानी प्रथम और द्वितीय counselling में पार्टिसिपेट करते हैं, वही मॉपअप राउंड में भाग लेते हैं। प्रथम और द्वितीय चक्र में counselling पंजीकरण नहीं किया है, ऐसे अभ्यर्थियों को पंजीकरण मॉपअप राउंड में प्रतिभाग कर सकते हैं। यानी प्रथम और द्वितीय चक्र में counselling यानी पंजीकरण नहीं किया है, ऐसे अभ्यर्थी भी आ, कर सकते हैं। अगर नहीं किया है counselling में, जैसे दोनों में नहीं किया, तब भी आप मॉपअप राउंड में जो है कर सकते हैं। यानी दोनों स्थितियों में आप counselling कर सकते हैं मॉपअप राउंड में। अब हम फिर से आगे हैं, देखिए ऑफिशियल वेबसाइट पर यहाँ इंस्ट्रक्शंस हमने पढ़ लिए। इंस्ट्रक्शंस पढ़ने के लिए हमने यहाँ पर पूरी चीज़ें पढ़ ली। अब यहाँ अप्लाई ऑनलाइन वाले पर हम जब क्लिक करते हैं तो देखिए यहाँ अभी ये पोर्टल मेरे वीडियो रिकॉर्ड करने तक नहीं चल रहा है, लेकिन ये जैसे ही ओपन होगा हम आपको अवगत करा देंगे। लेकिन उसके पहले की प्रक्रिया आप समझ लीजिए। Pay counselling fees, pay counselling fees पर जैसे हम क्लिक करेंगे तो ये आपको एसबीआई की ऑफिशियल वेबसाइट पर लेगा। देखिए स्टेट बैंक ऑफ इंडिया यानी स्टेट बैंक कलेक्ट का इसका ऑफिशियल पेज है एसबीआई का, उस पर आपको ले जाएगा। आप नीचे क्या करेंगे, यहाँ पर आपको टिक करना होगा। जैसे ही आप यहाँ पर टिक करेंगे तो आप इसको, अगर आपको दिक्कत हो रही है तो आप इसको कहाँ लगा लीजिए, इसको डेस्कटॉप मोड पे लगा लीजिए, तो आपको इंटरफेस इसका अच्छा सा दिखेगा। देखिए ये हमने इसको इंटरफेस अच्छा दिखने के लिए हमने इसे उस पर डेस्कटॉप मोड पे लगाया। देखिए इसको आपने यहाँ ओके किया और प्रोसीड किया, यहाँ आपको पूरी डिटेल प्रोवाइड हो जाएगी। देखिए यहाँ स्टेट पेमेंट कैटेगरी क्या है, तो आपका बीएससी नर्सिंग के लिए दे रहे हैं, तो ये आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना होगा और ये आप यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे। जैसे ही आप सेलेक्ट करेंगे तो ये आपके लिए जो है यहाँ पर प्रोवाइड कराता है, पूरा का पूरा ब्यौरा आपको यहाँ पर देता है। ये आपने सेलेक्ट कर लिया, ये आगे आपको प्रोसीड कर देगा। देखिए अटल बिहारी वाजपेयी मेडिकल यूनिवर्सिटी लखनऊ, यहाँ आपको रोल नंबर, एप्लीकेशन आईडी और जेंडर आपको सेलेक्ट करना है, जो आपका जेंडर है उसे आप सेलेक्ट करेंगे। और यहाँ देखिए फीस आपको यहाँ पर पूरी पचपन सौ रुपये फीस दिख रही है, अमाउंट अपने आप ऑलरेडी भरा हुआ है। और ये आप भरने के बाद यहाँ डिटेल अपनी डीओबी और सब कुछ भरने के बाद सबमिट करेंगे और आगे की तरफ बढ़ जाएंगे। फिर आगे जब आप बढ़ेंगे तो वहाँ पर आपसे आपके डेबिट कार्ड की जो है डेबिट कार्ड की जो है डिटेल पूछेगा। आप चाहे डेबिट कार्ड से दें चाहे इंटरनेट बैंकिंग से दें, तो इंटरनेट बैंकिंग से भी आप दे सकते हैं, डेबिट कार्ड से भी दे सकते हैं, क्रेडिट कार्ड से भी दे सकते हैं। तो यहाँ आप किसी भी पेमेंट से दे सकते हैं। वहीं पर आपको ट्रांजैक्शन हिस्ट्री मिल जाएगी। और यहाँ आप देखिए, अगर आप कहीं भूल जाते हैं तो चीज़ें आपको यहाँ पर ट्रांजैक्शन हिस्ट्री और बाकी चीज़ें भी प्रोवाइड कराई जाती हैं। आप आसानी से, कुछ लोग एड्रेस पूछ रहे थे तो अटल बिहारी वाजपेयी का एड्रेस आप यहाँ पर देख सकते हैं, ये इसका एड्रेस है। ये फ़िलहाल राम मनोहर लोहिया जो विभूति खंड में है उसी कैंपस में ये संपन्न हो रहा है और चल रहा है। तो आप समझ गए होंगे, पूरी बात समझ गए होंगे। अगर कहीं किसी दिक्कत है तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल पर आइए, वहाँ कमेंट करिए, यहाँ इसी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वीडियो के करिए, आपको पूरी डिटेल हम प्रोवाइड कराएंगे। counselling की हर एक स्टेप तक मौजूद रहेंगे। आप कहीं पर भी दिक्कत होगी तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए या आप टेलीग्राम चैनल पर करिए, आपको हर यथासंभव मदद आपकी की जाएगी। तो मिलते हैं अगली अपडेट के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।